टूनी, मैंने सुना है तेरी माँ तेरी शादी मानो चिड़े से करना चाहती है।
तुम चिंता ना करो चिंकू, जो भी हो जाए मैं शादी करूंगी तो तुमसे ही करूंगी। माँ जो भी कर ले, मैं माँ का कहना कभी नहीं मानूंगी।
ऐसा ना हो कि तुम माँ की बातों में आकर मुझे भूल जाओ।
ऐसा कभी नहीं होगा। टूनी अपने घर चली जाती है। टूनी बेटी, कल तुझे देखने लड़के चिड़े वाले आ रहे हैं। वो चिड़ा बहुत सुंदर है और मेहनती भी। माँ, मैंने आपको अपने दिल की बात बता दी है, मैं तो शादी चिंकू से ही करूँगी। टूनी बेटी, मुझे गोरी कव्वी ने बताया है कि चिंकू एक नंबर का आवारा चिड़ा है, वो आलसी है और दाना भी मांग कर खाता है। माँ, मैं चिंकू से प्यार करती हूँ, आप मेरे सामने चिंकू को बुरा ना कहें। मम्मा चिड़िया अपनी बेटी के सामने बेबस थी। मम्मा चिड़िया टूनी की सहेली तोती के पास जाती है। तोती, तुम अपनी सहेली टूनी को समझाओ कि मेरी बात मान ले और मानू से शादी कर ले, वो चिड़ा बहुत समझदार है।
मैंने तो पहले भी टूनी से बात की थी, अगर आप कहती हैं तो मैं एक बार फिर बात करके देखती हूँ।
फिर दूसरे दिन नदी पर तोती अपनी सहेली टूनी के पास जाती है।
टूनी, तुम मेरी सहेली हो, मैं तुम्हें अच्छी बात ही बताऊंगी। तुम अपनी माँ का कहना मान लो और मानो से शादी कर लो।
मुझे पहले ही पता था माँ ने ही तुझे उल्टी सीधी बातें सिखाई होंगी।
टूनी सहेली, सब कहते हैं कि चिंकू आलसी है, फिर तुम कैसे गुजारा करोगी उस चिंकू के साथ?
मैं प्यार करती हूँ चिंकू से और प्यार में भूख प्यास नहीं देखी जाती। मैं भूखी रह लूंगी मगर शादी तो चिंकू से ही करूंगी।
आंटी, मैंने बहुत समझाया है उसे, मैंने टूनी को सारी बात बताई है, मगर वो किसी की बात सुनने के लिए तैयार ही नहीं है।
मैंने तो सोचा था कि वो तुम्हारी सहेली है और तुम्हारी बात मान लेगी। मैं लूसी कबूतरी से बात करती हूँ, वो अपनी लूसी आंटी की बात तो मान ही लेगी।
फिर मम्मा चिड़िया लूसी कबूतरी के पास जाती है।
लूसी, टूनी हर रोज तुम्हारे घर आती है, वो तुम्हें हर समय आंटी आंटी कहती है। तुम ही उसे समझाओ कि उस आलसी चिंकू का पीछा छोड़ दे।
रानो जो अपनी माँ की बात नहीं मानती, मेरी कैसे मानेगी, मगर मैं कोशिश करूँगी।
शाम के बाद लूसी अपने घर के बाहर बैठी हुई थी कि टूनी वहाँ आ जाती है। आंटी लूसी, कैसी हो?
मैं तो ठीक हूँ, मैं तुम्हारा ही इंतज़ार कर रही थी।
क्या माँ आई थी? माँ ने ज़रूर आपको भी वही कहा होगा जो मेरी सहेली मीना से कहा था।
तो तुम अपनी माँ की बात मान क्यों नहीं लेती हो?
आज के बाद मैं आपके पास भी नहीं आऊंगी। जो जो मुझे चिंकू को छोड़ने का कहेगा मैं उसे उसे छोड़ दूंगी।
पछताओगी एक दिन।
हम्म, सब जलते हैं मुझसे, मेरी और चिंकू की सुंदर जोड़ी से सब जलते हैं।
टूनी गुस्से में वहां से चली जाती है।
माँ हार जाती है और टूनी जीत जाती है। टूनी बेटी, मैं हारी, तुम जीती, बुलाओ उस चिंकू को कि तुम्हें ब्याह कर ले जाए। ये सुनकर टूनी खुश हो जाती है। फिर दूसरे दिन चिंकू टूनी को बिहाने आ जाता है। चिंकू बेटा, आपके मम्मा पापा में से कोई भी साथ नहीं आया।
टूनी, तुमने बताया नहीं माँ को कि मेरे मामा पापा तो कब के मर गए हैं?
मैंने बताया था, माँ भूल गई हैं। फिर अकेला चिंकू टूनी को बिहा कर ले जाता है। घर जाकर दो चार दिन तो चिंकू टूनी की खूब सेवा करता है और फिर पांचवें दिन टूनी से कहता है,
टूनी, अब तुम नई नवेली दुल्हन नहीं रही हो, जाओ मेरे लिए और अपने लिए दाना ले आओ।
चिंकू, मगर तुमने कहा था कि दाना तुम लाया करोगे।
मैंने झूठ बोला था, अगर मैं झूठ ना बोलता तो तुम कैसे मुझसे शादी करती?
फिर चिंकू टूनी से दाना मंगवाता और खुद घर में बैठकर आराम करता। और तो और एक दिन चिंकू के दो दोस्त उल्लू भी घर आ जाते हैं।
टूनी, आज मेरे इन दोस्तों के लिए भी दाना तुम ही लाओगी।
टूनी तो अब बहुत थक गई थी। आहिस्ता आहिस्ता दोनों में खिंचाव बढ़ता रहता है। और फिर एक दिन चिंकू टूनी से कहता है,
लाओ लाओ अपना ये हार मुझे दो, मैंने ये हार बेचकर दारू पीना है।
ये हार मैं तुम्हें किसी कीमत पर नहीं दूंगी, ये हार मेरी माँ ने मुझे दिया था। मगर चिंकू टूनी से वो हार छीन लेता है। जब कुछ दिनों बाद टूनी अंडा देती है तो चिंकू अपना ही अंडा उठाकर तोड़ देता है। जालिम, ये तुमने क्या किया? तुमने अपना ही अंडा तोड़ दिया।
घर छोटा है, इस घर में बच्चों की जगह नहीं है और वैसे भी मुझे बच्चे अच्छे नहीं लगते।
टूनी की जिंदगी दुखों से भर जाती है, मगर वो सारे दुख सह रही थी क्योंकि उसने अपनी माँ को नाराज करके चिंकू से शादी की थी। अब सारी जिंदगी दुख टूनी का मुकद्दर थे। वो रोती रहती है और अपनी माँ की बातें याद करती रहती है। प्यारे दोस्तों, इस कहानी को लाइक, अपने दोस्तों के साथ शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। आपका धन्यवाद। जादुई बैंगन का बीज। दूर किसी जंगल में एक चिड़िया अपनी बेटी के साथ खुशी खुशी रहती थी। माँ चिड़िया जंगल में बैंगन बेचा करती थी। चिड़िया के बैंगन बहुत ताजे ताजे होते थे, जिस कारण चिड़िया की दुकान पर बैंगन खरीदने वालों की भीड़ लगी रहती थी।
बात सच है चिड़िया, तेरे जैसे बैंगन किसी और के पास नहीं है। एकदम ताजा बैंगन है चिड़िया के।
मेरे खेत के बैंगन ताज़ा और अच्छे होते हैं, इसलिए तो इनका स्वाद भी अच्छा होता है। चिड़िया का अपना एक बैंगन का खेत था। सुबह सुबह माँ चिड़िया अपनी बेटी के साथ खेत में जाती और ताजे ताजे बैंगन तोड़कर इकट्ठा करती। फिर माँ चिड़िया वो बैंगन अपनी बैलगाड़ी पर लादकर जंगल में अपनी दुकान पर बेचने चली जाती थी। इस तरह उनका जीवन बड़े आराम से गुजर रहा था।
चिड़िया की दुकान के पास ही कालू कौवे की भी बैंगन बेचने की दुकान थी, मगर कालू कौवे के खराब और गले सड़े बैंगन होने के कारण कोई भी कालू कौवे से बैंगन नहीं खरीदता था। यही वजह थी कि कालू कौवा चिड़िया से बहुत जलता था।
ऐसा क्या करूं जिससे इस चिड़िया की बैंगन की दुकान बंद हो जाए? जब तक इस चिड़िया की बैंगन की दुकान है, मेरा धंधा तो नहीं चल पाएगा।
रात को कालू कौवा अपनी पत्नी से सलाह करता है।
कालू, हम ऐसा करते हैं कि चिड़िया के बैंगन के खेत में कीड़े लाकर छोड़ देते हैं, फिर चिड़िया के कीड़ों वाले बैंगन कोई नहीं खरीदेगा और हमारे बैंगन बिक जाएंगे।
ये सुनकर कालू कौवा बहुत खुश होता है। फिर दूसरी रात कालू कौवा और गोरी कौवी पुराने जंगल में अमरूदों के पेड़ से खराब अमरूद तोड़ तोड़ कर उनसे कीड़े निकालकर टोकरी भर लेते हैं और रात को छुपकर चिड़िया के खेत में जाकर सारे कीड़े चिड़िया के बैंगन के खेत में छोड़ देते हैं। चिड़िया जब अपने खेत में आती है तो हर रोज की तरह बैंगन तोड़ तोड़ कर इकट्ठे करती है। उसकी बेटी काम में अपनी माँ का हाथ बटा रही थी। हरियाली तोती चिड़िया के पास आती है।
चिड़िया बहन, मुझे ताज़े ताज़े दो किलो बैंगन दे दो, मेरी माँ आई है, उसे बैंगन का भरता बहुत पसंद है।
हरियाली बहन, ये बैंगन मैं आज सुबह ही तोड़ कर लाई हूँ, ये एकदम ताज़े हैं। हरियाली तोती जब घर जाकर बैंगन काटती है तो सारे ही बैंगन कीड़ों से भरे हुए थे।
चिड़िया ने मुझे खराब बैंगन दे दिए हैं, मैं अभी चिड़िया के पास जाती हूँ।
हरियाली तोती जल्दी जल्दी से वापस जाती है। उधर दुकान पर लूसी कबूतरी भी चिड़िया से लड़ाई कर रही थी।
हम तुमसे बैंगन खरीदते हैं, इसका ये मतलब नहीं कि तुम हमें खराब बैंगन ही दे दो। रखो अपने बैंगन और मुझे मेरे पैसे वापस कर दो। मेरे बैंगन भी खराब हैं, इनमें कीड़े हैं।
मैं तो खुद परेशान हूँ कि एक ही रात में मेरे बैंगन खराब कैसे हो गए। मैंने तो महंगी स्प्रे लेकर अपने बैंगन के खेत में की थी। ऐसे चिड़िया का धंधा बंद हो जाता है और सारे पक्षी कालू कौवे की दुकान से बैंगन खरीदने लगते हैं। शाम को जब चिड़िया घर जाने लगती है तो कालू कौवा चिड़िया से कहता है,
सुन सुन चिड़िया, अब तेरे ये कीड़ों वाले बैंगन कोई नहीं लेगा। तू ऐसा कर, मेरे ये बैंगन लेकर अपनी दुकान पर बेचना शुरू कर दे।
मगर चिड़िया कौवे की बात का कोई जवाब दिए बिना ही वहां से चली जाती है। आज वो माँ बेटी अपने घर में बहुत उदास बैठी हुई थी। दूसरे दिन जब वो माँ बेटी अपने खेत में जाती हैं तो खेत में सारे ही बैंगन गल सड़ चुके थे। माँ, अब हम क्या करेंगी? हमारी मेहनत को किसी की नजर लग गई। चल बेटी, हम दूसरे जंगल जाकर किसी और सब्जी का बीज लेकर आती हैं। फिर वो माँ बेटी दूसरे जंगल जाने के लिए उठती हैं। जब वो घने जंगल में पहुंचती हैं तो वहां उन्हें एक पक्षी नजर आता है जो मदद की गुहार लगा रहा था।
कोई मेरी मदद करे, कोई पक्षी मेरे पाँव से ये कांटा निकाल दे।
मामा चिड़िया और गुड़िया दोनों वहां जाती हैं और उस पक्षी के पाँव से कांटा निकाल देती हैं। वो पक्षी अचानक सुंदर परी के रूप में बदल जाता है। डरो ना चिड़िया, मैं सुंदर परी हूँ, मैं दूसरों की मदद करती हूँ। मांगो, तुम क्या मांगती हो? चिड़िया रोती हुई परी को सारी बात बताती है। अब मैं और मेरी बेटी किसी दूसरी सब्जी के बीज लेने जा रही हैं। ये लो चिड़िया, ये जादुई बैंगन के बीज हैं। तुम ये बीज जाकर अपने खेत में लगा दो। इस बीज से बैंगन का पौधा नहीं बल्कि बड़ा पेड़ उगेगा जिस पर हमेशा हमेशा बैंगन लगते रहेंगे। वो जादुई बैंगन का बीज लेकर माँ चिड़िया और उसकी बेटी वापस अपने खेत में जाती हैं और वो जादुई बैंगन का बीज बो देती हैं। दूसरे ही दिन उस जादुई बैंगन के बीज से एक बड़ा पेड़ निकलता है जिस पर ढेर सारे बैंगन लगे हुए थे। गुड़िया, गुड़िया बेटी, इस पेड़ के बैंगन तो हमारे बैंगन से भी ताज़े और बढ़िया हैं। वो माँ बेटी उस पेड़ से बैंगन तोड़कर फिर से अपनी दुकान पर ले जाती हैं और उनकी दुकान फिर से चलने लगती है। कौवा और कौवी जब चिड़िया के खेत में जाते हैं तो बैंगन का इतना बड़ा पेड़ देखकर हैरान हो जाते हैं।
कालू, इससे तो अच्छा था कि हम चिड़िया के खेत में कीड़े ना ही छोड़ते।
हमने चिड़िया का बुरा चाहा और उसे मिल गया जादुई बैंगन का पेड़।
ऐसे चिड़िया को सफलता मिलती है और कौवे अपने मुंह की खाते हैं। प्यारे दोस्तों, इस कहानी को लाइक, अपने दोस्तों के साथ शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। आपका धन्यवाद।